हेलो फ्रेंड्स, आज मैं लेके आई हूँ potato bread roll की रेसिपी। बच्चों को बेहद पसंद आने वाली रेसिपी है। आप इन्हें लंच बॉक्स में भी दे सकते हैं। बहुत टेस्टी बनते हैं और बहुत जल्दी बनकर ये रेडी हो जाते हैं। तो चलिए जल्दी से वीडियो को स्टार्ट करते हैं और वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा और पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। ये देखिए मैंने चार आलू बॉईल कर लिया है और उन्हें ग्रेट कर लिया है। साथ ही एक ऑनियन बिल्कुल बारीक चॉप कर लिया है, हरा धनिया लिया है और यहाँ मैंने चीज़ लिया है। चीज़ बिल्कुल ऑप्शनल है। काली मिर्च ली है, थोड़ी सी लाल मिर्च डाली है, थोड़ा सा अमचूर पाउडर डाला है, नमक डाला है और धनिया पाउडर डाला है और इन्हें अच्छे से हम हाथों से मिक्स कर लेंगे। अगर आपका मिक्सचर थोड़ा सा पतला है तो इसमें bread crumbs या कॉर्नफ्लोर डाल सकते हैं, बट मैंने आलू को थोड़ा रेस्ट देकर फ्रिज में रखकर बनाया तो काफ़ी ठीक बन गया है ये। तो ये देखिए ऐसे थोड़ी सी लंबी शेप दे देंगे, हालों हाथों को थोड़ा सा ऑयल से ग्रीस कर लेंगे ताकि हाथों पे ये चिपके ना। ये देखिए एक एक करके मैं सारे थोड़े लंबी शेप देके ऐसे गोले से रेडी कर लूँगी। ये देखिए सारे हमारी शेप रेडी हो चुकी है आलू की। और अब मैंने पांच ब्रेड लिए हैं, इनके किनारियाँ हम कट कर लेंगे और किनारियों को हम वेस्ट बिल्कुल नहीं करेंगे। यहाँ किनारियों से हम bread crumbs बनाकर रेडी करेंगे। ये देखिए सारी किनारियाँ मैंने कट कर ली हैं और मिक्सी ग्राइंडर जार में जो किनारियाँ हमने कट की थी वो हम डाल लेंगे और इनका एक पाउडर सा बना लेंगे। ये देखिए रुक रुक के मिक्सी चलानी है तो अच्छा खासा हमारा bread crumbs बनकर रेडी हो चुका है। अब दो चम्मच मैंने यहाँ मैदा लिया है और एक थोड़ा सा पतला घोल हम इसका रेडी कर लेंगे। बहुत ज़्यादा पतला घोल हमने नहीं बनाना है। ये देखिए इस तरह की कंसिस्टेंसी हमारी होनी चाहिए। और अब हम जो हमने ब्रेड लिया था उसको थोड़ा सा बेलन से बेल लेंगे ताकि ये थोड़ा सा और लंबा हो जाए। ये देखिए मैंने थोड़ा सा बेल लिया है और ये थोड़ा पतला और लंबा हो चुका है। ऐसे ही करके हम सारे ब्रेड्स को बेल लेंगे। ये देखिए और एक ब्रेड पे हमने जो रोल रेडी किया था वो रख देंगे और साइड में से जो मैदे का घोल हमने रेडी किया था वो लगा देंगे ताकि ये खुले नहीं, अच्छे से चिपक जाए। ये देखिए अच्छे से हम मैदे का घोल इसके ऊपर लगा देंगे और ऐसे फोल्ड करते हुए हमारा Bread Roll बनाकर रेडी कर लेंगे। ये देखिए अच्छे से चिपक चुका है, किनारियों को भी हम अच्छे से चिपका देंगे। सेम इसी तरीके से हम सारे Bread Roll बना के रेडी करेंगे। बहुत टेस्टी बनते हैं, आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और अगर आपको मेरी रेसिपीज़ पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। ये देखिए सेकंड ब्रेड भी मैंने ऐसे ही ले ली है। पहले मैदे का घोल लगा दिया और अंदर Bread Roll रख के, Potato Roll रख के ऐसे ही Bread Roll सारे हमने रेडी कर लिए। अब उसी घोल में हम थोड़ा सा पतला मिक्सचर बना लेंगे और ऐसे डिप करके bread crumbs इसके ऊपर से लगाएंगे। ये प्रोसीजर हम इसलिए कर रहे हैं ताकि जो हमारे potato bread roll बनेंगे वो बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी बनेंगे और ऊपर से खुलेंगे भी नहीं। देखिए थोड़ा पतला घोल हमने मैदे का बना रखा है और ऊपर से bread crumbs इसके ऊपर ऐसे लगा देंगे। सेम इसी तरीके से हम सारे के सारे रेडी कर लेंगे।
ये देखिए सारे हमने bread crumbs लगा के रेडी कर लिए हैं। ऑयल गर्म होने के लिए रख दिया था, बिल्कुल धुआं निकल रहा है, तब मैंने इसमें सारे Bread Roll डाल दिए हैं। और याद रखिएगा बिल्कुल गर्म ऑयल में हमने डालना है और अभी गैस का फ्लेम हम लो कर देंगे। लो गैस पे हम इन्हें पकाएंगे तभी जाके अंदर तक बिल्कुल क्रिस्पी बनकर ये हमारे रेडी होंगे। ये देखिए कितना क्रिस्प कलर इनके ऊपर आ चुका है, बहुत ही टेस्टी बनकर रेडी होते हैं। बच्चों को, बड़ों को बेहद पसंद आने वाली रेसिपी है, तो आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। ये देखिए ऐसा गोल्डन कलर आने के बाद मैंने सारे के सारे एक ट्रे में निकाल लिए हैं। ये देखिए कितने टेस्टी बने हैं। मैं कट करके दिखाती हूँ कितने क्रिस्पी हैं, अंदर तक बिल्कुल क्रिस्प, अ, हमारे ये बने हैं, बहुत टेस्टी बनते हैं। और अगर आप लोगों को मेरी रेसिपीज़ पसंद आ रही है तो प्लीज़ प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। Thank you so much.